नकल के लिए भी अकल चाहिए होती है लेकिन हमारे बॉलिवूट को पता नहीं कभी ये बात समझ भाए है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राहूल श्वागत है आपका मेरे शुनल बॉलिवूट हो देखे किसी भी कल्चर को अपनाना या फिर किसी धर्म के बारे में पूर्णता जानकरे रखना एक अलग बात होती है लेकिन सिर्फ उस धर्म को जानने की या फिर उस कल्चर में रम जाने की कोशिश करना एक अलग चीज होती है मान लीजिए कि मैं ये तिलक लगाता हूं लेकिन मुझे पता ही नहीं है कि कब कौन से उंगली से तिलक लगाना है क्योंकि तिलक को भी हर एक कंडिशन में अलग-अलग तरीके से लगाया जाता है तो मैं अगर इस पारे में नहीं जानता हूं तो मैं सिर्फ एक सनातानी होने का ढोंग कर रहा हूं। ऐसा ही कुछ अब बॉलिवूड में हुआ है। सलमान खान की फिल्म आने वाली ही किसी का भाई किसी की जान। जिसमें कि उन्होंने साउथ इंडिया कल्चर को भर-भर कर घुसेड़ने की कोशिश करी है। लेकिन उनको ये समझ में नहीं आया कि धोती और लुंगी में क्या अंतर होता है। जियां दोस्तों अब सलमान खान की मूवी का गाना यंतम्मा रिलीज हुआ है। जिस गाने में कि बार-बार लुंगी वर्ड का इस्टमाल किया गया है और उसमें पहनी हुई है धोती। इस गाने में उनके साथ में दग्वुपती, वेंकटेश और रामचरन ने भी डांस किया। ये चीज तो समझवां आती है कि सलमान खान के मन में अब ये डर बेट चुका हुए है कि सिर्फ मेरे दम पर मेरी फिल्म को पेन इंडिया नहीं चलाया जा सकता। इसलिए उन्होंने इस फिल्म में साथ इंडिया के कलाकारों को भर भर के लिया है और पूरा एक हिस्सा फिल्म का साथ इंडिया में सूट करने की कोशिश की उसी हिस्से में ये गाना दिखाया जाएगा। तो चलिया हम भी जान लेते हैं कि सल्मान खान ने और क्या खुछ गल्दिया की है इस मूवी से और हम इस मूवी से क्या उम्मीदे रख सकते हैं। का भाई किसी की जान से जुड़ा हुआ है। किसी का भाई किसी की जान तक जारी है। के अजीज दोस्त सल्मान खान ने भी अपनी फिल्म में एक लूंगी डांस रखा है। का साउथ कनेक्शन इस्थापित करने की कोशिश की गई है। सुल्मान खान, बैंक टेश और रामचरण ने लूंगी की जगा धोती पहनी हुगी। जबकि गाने में बार-बार लूंगी का जिक्र होता है। जिसमें कई बार कहा जाता है कि नाचेंगे अपनी उठाकर के लूंगी। ये कहते वे तीनों सितारों को अपनी धोती उठाते वे भी दिखाया गया है। लूंगी और धोती में फर्क होता है। लुंगी चेक पेटरन के शाथ में केजुवल वियर हैं, पुरुष आम तोर पर घर में लुंगी पेहनते हैं, जबकि वेश्टी या फिर धोती, तेलगु में पंच और मलियालम में मुंडू, सुनहरे या फिर रंगीन किनारे वाली एक सफ्यत कपड़ा होता है। माना कि फिल्म में किसी भी शाथ इंडियन बेक्ग्राउंड पर फिल्माना कोई अफराद नहीं है। लेकिन कम से कम ऐसा करने से पहले रिसर्च तो किया जाना चाहिए, इस मामले में शाथ के फिल्म मेकर्स बॉलियूट से बहुत आगय होते हैं, वो अपनी फिल्मों को बना बॉलियूट के साथ साथ के कलाकारों को कास्ट किया गया है। फिल्म में सल्मान खान के साथ में वेंकिटेज, दग्गुपती, पुजा हेगडे, जगपती बाबु, भूमिका चावला, विजेंदर सीं, अभिमन्युशीं, रागव जुयाल, शिदार्त निगम, जस्ति ग इसके साथ ही फिल्म में जबरदस्त एक्षन सीक्वेंस देखने को मिनने वाला है, जो कि शाउट चिनेमा की यूएस्टी माना जाता है। शारुप खान के साथ ही सल्मान खान की फिल्म किसी का भाई किसी की जान का चिनेमा घर में टीजर रिलीज किया गया था। इसमें ए चनपांडे, इंटर्टेन्मेंट, हाउस फूल 3, हाउस फूल 4 जैसी कॉमेडी फिल्मों को निर्मान के लिए जाना जाता है। इसे में देखना दिल्चस्प होगा कि एक एक्षन फिल्म में वो क्या हुनर दिखाते हैं। वैसे फिल्म एक्षन सीक्वेंस को मसूर एक्षन और इस गाने में क्या क्या गलतिया निकाली जा सकती हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताना और अगर आप ना भी तक मेरे शेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दीशे कर दीजिए और इसे तरह के खबरों के लिए बने रही हैं मेरे शेनल के साथ।